नहे माया की पुस्तक अध्याय चार जब संबलत ने सुना कि यहूदी लोग शहरपना को बना रहे हैं, तब उसने बुरा माना और बहुत रिसिया कर यहूदीयों को ठटों में उड़ाने लगा। वह अपने भाईयों के और शोमरोन की सेना के सामने यो कहने लगा। वे निर्बन मनुश्य यहूदी क्या किया चाहते हैं? क्या वे वह काम अपने बल से करेंगे? क्या वे अपना स्थान दुरुढ करेंगे? क्या वे यग्य करेंगे? क्या वे आज ही सब काम निप्टा डाले क्या वे मिट्टी के डेहरों के जले होए पत्थरों को फिर नए सेरे से बनाएंगे? उसके पास तो अम्मोनी तो भी हा था, वह कहने लगा, जो कुछ वे बना रहे हैं, यदि कोई गिदर भी उस पर चड़े, तो वह उनकी बनाए होए पत्थर की शहरपना को तोड़ देगा हे परमिश्वर हमारी सुन ले, कि हमारा अपमान हो रहा है, और उनका किया हुआ अपमान उनही के सिर पर लुटा दे, और उन्हें बन्धुआई के देश में लुटवा दे, और उनका धर्म तू न ढाप, और न उनका पाप तेरे सनमुख से मिटाया जाए, क्योंकि उन्ह ने तुझे शहरपनाह बनाने वालों के सामने कुरुध दिलाया है, और हम लोगों ने शहरपनाह को बनाया, और सारी शहरपनाह आभी उचाई तक जुड़ गई है, क्योंकि लोगों का मन उस काम में नित लगा रहा, जब संबलत और तोबियाह, और अर्बियों, और अम्म पनाह की मरम्मत होती जा रही है, और उसमें के नाके बंध होने लगे है, तब उन्होंने बहुत ही बुरा माना, और सभोंने एक मनित से गोश्टी की, की जाकर यरुश्लेम से लड़े, और उसमें गडबड़ी डाले, परन्तु हम लोगों ने अपने परमिश्वर से प्रा दोने वालों का बल घट गया, और मिटी बहुत पड़ी है, इसलिए शहरबना हमसे नहीं बन सकती, और हमारे शत्रु कहने लगे कि जब तक हम उनके बीच में न पहुँचे, और उन्हें घात करके वह काम बंदन न करे, तब तक उनको न कुछ मालूम होगा, और न कुछ द दस पार आाकर हम लोगों से कहा, तुमको हमारे पास लवटाना चाहिए, इस कारण मैंने लोगों को तलवारे बर्चिया, और धनुश देकर शहरबना के पीछे सबसे नीचे के खोले स्थानों में घराने घराने के अनुसार बैठा दिया, तब मैं देखकर उठा, और रई और भाययोग्य है, उसी को समरन करके अपने भाईयों, बेटों, बेटियों, स्त्रियों और घरों के लिए युद्ध कर, तो जब हमारे शत्रों ने सुना कि यह बात हमको मालूम हो गई है, और परमेशर ने उनकी युक्ती निश्पल की है, तब हम सब के सब शहरबना के प और आधे बर्चियों, तलवारों, धनुशों और जिल्मों को धारन किये रहें, और यहुदा के सारे घराने के पीछे हाकीम रहा करते थे, शहर पना के बनाने वालों और बोच के ढोने वालों दोनों भार उठाते थे, अर्थात एक हाथ से काम करते थे और दुसरे हाथ से हतियार पकड़े रहते थे और राज अपनी अपनी जांग पर तलवार लटकाए हुए बनाते थे और नरसिंगे का फुकने वाला मेरे पास रहता था इसलिए मैंने रईसों और हाकिमों और सब लोगों से कहा काम तो बड़ा और फैला हुआ है और हम लोग शहर पना पर अलग एक दूसरे से दूर रहते हैं इसलिए जिहर से नरसिंगा तुम्हें सुनाए दे उधर ही हमारे पास इकटे हो जाना हमारा परमिश्वर हमारी ओर से लड़ेगा यो हम काम में लगे रहे और उनमें से आधे वह पहप हटने से तारों के निकलने तक बर्चिया लिए रहते फिर उसी समय मैंने लोगों से यह भी कहा कि एक-एक मनुश्य अपने दा समेत यरुश्लेम के भीतर रात बिताये कि वे रात को तो हमारी रखवाली करे और दिन को काम में लगे रहे और न तो मैं अपने कपड़े उतारता था और न मेरे भाई न मेरे सेवक न वे वे जाकते थे